आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question कहता है a physical quantity x is given by x equal to a cube b square upon under root of c into d, ठीक है। Find the relative error and percentage error in x if percentage error in a b c d are one three four two respectively, ठीक है। तो देखो मेरे पास जो x है वो क्या दिया है, a cube b square upon under root of c into d, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ एरर से, delta x upon x equal to क्या आएगा, three times delta A upon a, क्योंकि जो एक्सपोनेंट में रहता है वो पावर में आ जाता है, ठीक है। सिमिलरली बी के लिए two into delta b upon b plus c के लिए half into delta c upon c plus d के लिए डेल्टा डी अपॉन डी, है ना। तो देखो जो डेल्टा ए अपॉन ए होगा वो क्या होगा, मेरा relative error in ए, तो जो डेल्टा एक्स बाय एक्स है वो क्या है, मेरा relative error in X है, ठीक है। तो देखो अगर मैं इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूँ, delta x by x into hundred कर दूँ, तो ये मेरा percentageerror हो जाएगा, यही मेरे को निकालना है, ठीक है। तो देखो इसको भी मैं इंटू हंड्रेड करूँगा तो देखो delta A by into hundred ये क्या हो जाएगा, परसेंट एरर इन ए, जो मेरे को दिया है कितना, वन परसेंट, तो कितना आ जाएगा ये three into one. Similarly B के लिए two into delta b by b into hundred, percent error in b कितना है, थ्री परसेंट, तो थ्री प्लस सी के लिए हाफ इंटू सी का परसेंट कितना है फोर, प्लस डी के लिए कितना है टू, तो कितना आ जाएगा ये three plus six plus two plus two, तो कितना आ जाएगा ये थर्टीन परसेंट आ जाएगा, ठीक है। तो जो मेरा परसेंट एरर इन एक्स है वो कितना आएगा थर्टीन परसेंट, ठीक है। तो यही मेरा फाइनल आंसर है इस क्वेश्चन के लिए।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।